अवरे भाई फीटर जाने चाहते हो क्या लिख्यों रख लो इस बार राश्ट्रेला ही जीतेगा हमारे पैस डुनिया के सब से अच्छे अच्छे खिलावरी है अबे ऐसे कैसे जीत जाओगे हम लोग क्या इदर चने खारे ले क्या खिलाडियों की कमी हमारे पास भी नहीं है अवरे भाई तू जानता नहीं है हमारे खिलाडियों के बावरे में हमारे खिलाडियों बहुत खतरनाक हैं डेविड वार्नर को जानता है क्या यह बहुत लंबे लंबे छके मारेगा और थोड़े चोके भी मारेगा अबे इसकी टकर का रोहिट शर्मा है ना हमारे पास जा को लेपेट के खा जाएगा औरे तो हमारे पास दार्सी शॉट है ना इसके लिए हमारे पास शिकर धबन है ना गबर तेरे दार्सी शॉट को खिंच खिंच के डार्सी लॉंग बना देगा औरे तो हमारे पास स्टीव स्मिथ है ना इसकी ठकर का कोई है क्या अबे विराट को को भूल गया क्या अगर कोली को पता चलेगा तो गोली मार देगा तुझे कोली से बहतर कोई नहीं हाँ इसको छोड़ो हमावरे पैस नयाव लड़क्या मारने स्लेबिशान है न यह हर मैच में सेंचुरी बना रहा है इसकी ठकर का कोई है क्या हाँ हर मैच में सेंचुरी तो बनाएगा ही अभी तक इसने इंडिया के खिलाफ नहीं खेला ना जब इंडिया के खिलाफ खेलेगा न तब पता चलेगा इसको बैटिंग कितनी मुश्किल होती है इसकी टकर का भी खिलाडी है हमारे पास स्रेय सायर ये इडली खाखा के मारेगा तुम लोगों को ये भी हर म की टकर का मनिश पांडे जी है हमारे पास अभी अभी इनकी दबंगत्री आई है औरे हमारे पास बेस्ट विकेट कीपर आलेक्स क्योवरी है ना अब है वो आलेक्स कैरी है बोल तो ऐसे रहा है जैसे वो आलेक्स कैरी नहीं कैरी मिनाटी हो इसके लिए हमारे पास रिशप पंठ है ना औरो यार बस बहुत हो गया चलो अब बॉलर्स की बॉलर में बात करते हैं हमारे पैस मिचल स्टार्क है ये आश्ट्रलिया का शार्क है अरो शार्क होगा अपने आश्ट्रलिया में इंडिया में सिर्फ भुम्रा सबको गुम्रा करता है औरो हमारे पैस ये केमी को गुस्ता आ गया न तो तेरी हसीन जिन्दगी की वाट लगा देगा भाई जोज हैजलूड है हमारे पास इसको तो छोड़ दो न अरह ऐसे कैसे छोड़ दे इसके लिए हमारे पास नोदिप सेनी है न देखा गया श्री लंगा के खिलाफ कैसी बॉलिंग कर गया आया भाई आखरी बॉलर है केन रिचर्डसन इसके लिए शरडूल ठाकूर है न अब ठाकूर साब के हाथ गबबर भी नहीं काटेगा और भाई अब बस्पिनर्स बचा है उमिधा इनकी टकर का कोई नहीं होगा आश्टन अगर अब बटाओ इसकी टकर का कान है रविंद्र अब इन सब कछोड़ो हमारे पैस आश्टेन टर्नर है जिसने अकेले मैश टर्न किया था उसका भूल गये ख्या अरे जा रखले एक अकेले प्लेयर का क्या कर लेगा हमारे पास भी छोटा सलमान खान केदार जादब है ये छोटा पटाका है लेकिन धमाका बड़ा करेगा इनकी टकर का कोई नहीं है क्या और या रेत तो चीटिंग है हम लोग सिर्फ 14 लोगों का स्कॉर्ड लेक्या आए और ये लोग 16 लोगों का स्कॉर्ड लेक्या आगे इसलिए बोलता हूं कम खाया करो 16 लोगों की बस में सिर्फ 14 लोग आप आए ना दोस्तों आप लोग ही क कमेंट करके बोलो इंडिया जीतेगी या आश्ट्रेलिया और आपका इस सीरिस में फेबरेट प्लेयर कौन है वो भी कमेंट करो और लाइक करना मत भूलना